शिमला में मौझूद संजॉली मस्जिद के अवैद निर्मान को लेकर बवाल मचा हुआ है जिसको लेकर बेते दिन शिमला में जमकर विरूत प्रदर्शन भी हुए इसके बाद अब हिंदू महासभा के अधियक्ष स्वामी चक्रपाणी महराज ने प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि आज ये लोग अवैद मस्जिद को संरक्षन दे रहे हैं कल अवैद लोगों का संरक्षन करेंगे सुनिए स्वामी चक्रपाणी का बयान नहीं चाहिए जब मंदीर अगर भी होता है तो मंदीरों को तुरन तोड़ देती है सरकारे लेकिन जो अवैद मस्जिद है अवैद मदर से है रोड पे बीच में बन जाते है उसको पे कोई करवाई नहीं होती अवैद तो अवैद है ना जो वैद तरीके से है उसके लिए चलो ठीक है गाइड लाइन किया ना लेकिन जब अवैद बुचड़ खाने हो अवैद मस्जिद हो या अवैद चर्च हो या अवैद हिंदु धार्मी का सलो तो स्वभावी के तोड़े जाना चाहिए तो क्यों ही मस्जिद मुस्लिम तुष्टी करण किया जा रहा है मुझ अवैद मस्जिद का विरोध करना हिंदु कर रहा है और हर राष्टवादी को करना चाहिए तो इसमें भी जेपी या कॉंग्रेस का हाते बिलकि कंग्रेस की सरकार गलत कर रही है क्योंकि वह अवैद मस्जिदों को बढ़ावा दे रही है तो ठीक है कल के डेट में बीच र रहता है तब तो इनको और वह करना चाहिए जब बीजेपी के कारेकाल में मस्जिद बना अवायद मस्जिद बना तो अब यह है तो इनको तुरंट उसको हटाना चाहिए भाई बीजेपी के कारेकाल में गलत हुआ हम हटा रहे है इसको हटा दो ना उस पे क्या हुआ अपत इसका मतलब तुम परमाणपत दे रहे हो कि विपक्षिक पे जो भी होगा और अवयद कुछ भी कर देगा तो हम उसको चुगेंगे नहीं तो ये सिर्फ आरोप परत्यारोप नहीं है ये करवाई का विश्य है और वहां पर जो आंदोलन कर रहे हैं हम उनका पूरी तरह से गौरतलब है कि हिमाचल प्रदेश में एक मस्जिद को लेकर विवाद छिडा हुआ है जिसे लेकर खूब नारे बाजी और प्रदर्शन देखने को मिले आरोप है कि शिमला के पास संजॉली में एक पांच मंजिला मस्जिद अवयद रूप से बनाई गई है ये पूरा वि ये बढ़े रहें इंडिया पबलिक खबर के साथ हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल न भूलें झाल झाल